दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। दो हजार रुपए के नोट बंद करने का बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी ने Rajyasabha में उठाया मुद्दा। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि काला धन खत्म करना है तो दो हजार रुपए के नोट को बंद करना होगा, तभी जाके काला धन समाप्त कर सकेंगे। susheel modi ने कहा कि इस टाइम मार्केट में आपको दो हजार रुपए के नोट बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। एटीएम से निकालोगे तब भी आपको सिर्फ 500 के नोट ही निकलते मिलेंगे। ऐसा लगता है कि दो हजार रुपए के जो नोट हैं वो काले धन में यानी कि कन्वर्ट हो चुके हैं। लोगों के पास जो लोग काले धन को इकट्ठा कर रहे हैं, ज़्यादातर उन लोगों ने दो हजार रुपये के नोट अपने पास कलेक्ट करके यानी कि जमा करके रखे हैं। इसलिए दो हजार रुपये के नोट को बंद करना होगा, तभी जाके काला धन समाप्त होगा।